इस रेसिपी के लिए आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी यमी यमी रेसिपी। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे लिया है ग्रेटेड कच्चा वाला आलू। आलू लेना है आपने, कच्चा वाला उसको ग्रेट कर लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है प्याज। एक प्याज मैंने मीडियम साइज़ का लिया है, उसको मैंने चोप कर लिया है। अब इसके बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच चावल का आटा और एक चम्मच बेसन। ये दो चीज़ें हमने यहाँ डाल दी। अब एक चम्मच ही हम यहाँ पे हरा धनिया काट के डाल रहे हैं और यहाँ चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं और साथ में हम यहाँ पे डालेंगे ओरिगेनो। ठीक है, आप ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें और साल्ट। ये सब हमने डाल दिया। इसके बाद अब हम डालेंगे गरम मसाला, बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला और साथ में धनिया पाउडर। बस ये दो चीज़ें हमने यहाँ पे डाली हैं लास्ट में। बिल्कुल थोड़ा सा डालें यहाँ पे, ज़्यादा नहीं डालें। अब इन सबको अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। ये एकदम से डो तो नहीं बनेगा, बस इस तरह से अलग अलग ही रहेगा, लेकिन इसका जो पराठा बनेगा ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत यमी होता है। आप एक बार बनाओगे तो आप डेली ऐसा ही नाश्ता बनाना प्रेफर करोगे। तो बस इसको अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है सारा। तो फ्रेंड्स आप इसमें और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हो, जैसे गाजर ऐड कर सकते हो, शिमला मिर्च ऐड कर सकते हो, और भी आप कोई भी सब्जी इसमें ऐड करके इस तरह से बना सकते हो। और ये बहुत हेल्दी रहता है। आप इसमें ऑयल जितना कम है उतना कम यूज़ करिए। और मॉर्निंग में अगर अपने बच्चों को भी आप बना के देते हैं तो वो भी बहुत अच्छे से पसंद करके इसको खाएंगे। तो जो भी सब्जी आप इसमें डालते हैं फ्रेंड्स, सबको ग्रेट करके ही डालें, उससे इसका जो बाइंडिंग हो जाती है यहाँ वो अच्छी हो जाती है। बस इसी तरह से आपने थोड़ा थोड़ा करके डाल के इसको फैला देना है और साइड साइड से इसको राउंड कर देना है, चाहे हाथ से करिए या स्पैचुला से करिए, जैसे भी आपको ठीक लगता है। बस इनको थोड़ा सा साइड से राउंड राउंड कर लेना है, पूरा एकदम पराठे की शेप दे देनी है साइडों से। बस इस तरह से फैला दिया। अब इसको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल दीजिए और फिर इसको पलट के आप पराठा सेक लीजिए। तो ये बहुत यम्मी भी होता है खाने में। आप इसको सॉस के साथ खा सकते हैं, कर्ड के साथ खा सकते हैं। तो फ्लेम को यहाँ पे मीडियम ही रखें आप, मीडियम से ज़्यादा ना करें, फिर जल जाता है तो वो बाहर से पक जाएगा बट अंदर से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो फ्लेम को आप लो रख के यहाँ पे पकाएं। बस ढक्कन लगा के इसको थोड़ी देर के लिए पकने दें, दो मिनट के लिए, क्योंकि उससे जो आलू जो है वो कच्चा है इसलिए सॉफ्ट हो जाएगा अच्छे से। तो देखिए एक साइड से मेरा पराठा सिक गया है तो कितने अच्छे से बना है। ज़रूरी नहीं है कि आप आटा को गूंद के उसमें आलू फिल करके या फिर स्टफिंग डाल के ही पराठा बनाएं। आप इस तरह से पराठा भी बना सकते हैं और इंस्टेंट पराठा है, मतलब पाँच मिनट में आप ये पराठा बना के रेडी भी कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए ये मेरा एक पराठा जो है वो बहुत अच्छे से सिक गया है, दोनों दोनों साइड से बहुत अच्छा कलर आया है इसका। तो एक बार ये टेस्टी टेस्टी यमी रेसिपी बनाइए और उसके बाद आप इसको खाइए, उसके बाद आप मुझे पक्का कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। और हम बिल्कुल नॉर्मल छोटी छोटी सी चीज़ों से बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। साथ में ही बेल बटन भी दबा देना ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए तो वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए मेरा यमी यमी पराठा रेडी है। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए friends bye bye, take care.